हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया। ओके, तो सबसे पहले thank you so much. At the same time sorry सबको कि मैं बहुत टाइम से वीडियो नहीं बना पा रहा था, आ, कुछ घर पे कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स थे, कुछ मेडिकल इमरजेंसी थे। ओके, अभी सारा चीज ठीक हो गया है। ओके, अब से तुमको कंटिन्यू वापस मेरा चेहरा देखने मिलेगा और वापस हम लोग पढ़ाई करेंगे बहुत बेहतरीन तरीके से। अगर तुमको पता होगा तो इसके पहले वाला जो चैप्टर है that is refraction of light, वो हमने खत्म कर लिया। तो सबसे पहले कमेंट करके बता दो कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट पढ़ के हुआ कि नहीं हुआ। सबसे पहली चीज, अगर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट पढ़ के हो गया तो ही यहां पे समझ में आएगा, तो ही लेंस पढ़ना। ओके, क्योंकि लेंस में रिफ्रैक्शन की कहानी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज का ध्यान दो। Okay, so very good morning. Okay, क्योंकि सुबह सुबह वीडियो शूट कर रहा हूं तो very good morning to all of you. Good morning नहीं, आफ्टरनून हो गया, आफ्टरनून, हाँ आफ्टरनून हो गया। So very good afternoon to all of you. Okay, my name is Sanjeev Pandey और SWAGAT HAI APKA अपना प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। सो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं chapter number seven which is nothing but a lens. Okay, हम लोग लेंस स्टार्ट करने वाले हैं। सो लेंस में क्या-क्या बातें करने वाले हैं, हम लोग टाइप ऑफ लेंस की बात करने वाले हैं। हम लोग फिर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो तीन डिफेक्ट है, ओके, आईज डिफेक्ट के बारे में, जो एक तरह का डिसीज बोल सकते हो, बट डिफेक्ट है, that is not disease, उसको हम लोग डिफेक्ट बोलते हैं। So that is your myopia, okay, तुम लोग हाइपरमेट्रोपिया। सो ये जो डिसीज है ये इंपॉर्टेंट है, डिफेक्ट जो है वो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू वो आते हैं। टाइप्स ऑफ लेंस आते हैं, वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। फिर ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ओके, ये सारा चीज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो बुक और पेन उठा लो और बेहतरीन तरीके से पढ़ने के लिए तैयार हो जाओ। चलो आ जाओ सब लोग अपने। ओके, सो सबसे पहला हम लोग डिस्कस करेंगे lens. What is lens? Okay, so lens क्या है? एक ऑप्टिकल मीडियम या ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट है। Okay, lens is the transparent medium bound by two surface, spherical surface से वो बाउंड हुआ रहता है। ओके, अगर हम लोग देखने जाएं तो बहुत अलग-अलग प्रकार के लेंस आते हैं। जैसे अगर अब यहां पे देखो तो this is nothing but a biconvex. Biconvex क्यों बाय? ऐसा एक ये है, इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स, ये एक कॉन्वेक्स है, इसको चिपका दिया तो this become a biconvex. Okay, same plano convex, मतलब एक साइड से प्लेन है और एक साइड से कॉन्वेक्स है। ओके, कॉन्वेक्स कॉनकेव प्लेन क्या होता है ये ऑलरेडी तुमने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है, तो मैं ऐसा एज्यूम कर रहा हूं कि तुमको वो चीजें पता होंगी। ओके, अगर नहीं पता है तो वापस एक बार बता देता हूं। देखो जरा, this surface, ये वाला जो सरफेस है, जो बाहर वाला सरफेस है, इसको इसको बोलते थे कॉन्वेक्स। ये वाला जो सरफेस है that is, ये अंदर वाला जो सरफेस है ये वाला, it is called as concave. Okay, और ये वाला जो सरफेस है that is called as ये प्लेन होता है। ओके, जैसे तुम्हारा मिरर है, मिरर कैसे प्लेन सरफेस है, ग्लास स्लैब प्लेन है। ओके, तो that is called plane, that is called plane. Okay, तो तीन तरह के हैं, वो तीनों तरह को कंबाइन करके अलग-अलग प्रकार के लेंस बनाए जाते हैं। तो पहला जो लेंस है that is called biconvex lens, और सिंपल हम लोग उसको कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं क्योंकि वो दोनों साइड से कॉन्वेक्स है, यस नो। फिर नेक्स्ट आता है that is called as plano convex lens, एक साइड से प्लेन रहेगा और एक साइड से कॉन्वेक्स रहेगा, यस नो। नेक्स्ट आता है positive meniscus lens. Positive meniscus lens क्या होता है भाई, दोनों एक तरह से देखो कॉन्वेक्स है, एक तरह से कॉनकेव है। Okay, next biconcave. Biconcave में क्या आता है भाई, अंदर की तरफ कटे होते हैं ऐसे। ओके, फोन आ गया एक मिनट को। ओके, बात सुन आ रही है, चलो। सो बाय कॉन्वेक्स क्या होता है, बाय कॉन्वेक्स बोले तो अंदर की तरफ कटे हुए होते हैं, ऐसे होते हैं वो। प्लानो कॉनकेव बोले तो एक तरफ कॉनकेव होगा और एक तरफ प्लेन होगा। और यहां पे आता है नेगेटिव मिनिस्कस, मतलब क्या भाई, ये वाला पार्ट क्या होगा, ये वाला पार्ट कॉन्वेक्स कॉनकेव होगा और बाहर वाला पार्ट क्या होगा, कॉनकेव होगा। क्लियर बात सुना रहा है? आ, अंदर वाला पार्ट कॉनकेव होगा, बाहर वाला पार्ट कॉन्वेक्स होगा। यहां पे कॉनकेव और कॉन्वेक्स में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगा, तो चीजें थोड़ी ध्यान से समझना, थोड़ा ध्यान से, मेरे से भी प्रॉब्लम होता है, मैं हर बार कॉनकेव और कॉन्वेक्स अलग-अलग बोलता हूं, ओके, तो उस चीज को थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करना। क्लियर बात समझ आ रही है एवरीवन, पक्का? ओके, चलो। सो, यहां पे स्टार्ट करते हैं कि भाई ये लेंस बनते कैसे हैं। सबसे पहली चीज, ओके, लेंस बनते कैसे हैं, इस्तेमाल कहां कहां होते हैं। तो अगर हम लोग इस्तेमाल की बात करें तो जहां पे इस वक्त जिस, अ, कैमरा से मैं वीडियो शूट कर रहा हूं वहां पे भी लेंस लगा हुआ है, यस नो। ओके, लाइक तुम लोग जो, अ, ग्लास पहनते हो, जो चश्मा पहनते हो, ओके, जो तुम्हारे, अ, एविएटर्स होते हैं, that is also a lens, वो भी एक तरह के लेंस है, यस नो। तुम्हारे जो बाइनोकुलर्स होते हैं उसमें भी लेंस इस्तेमाल होता है, यस नो। तुम्हारा जो टेलीस्कोप होता है उसमें भी लेंस इस्तेमाल होता है। तुम्हारा जो माइक्रोस्कोप होता है उसमें भी लेंस इस्तेमाल होता है। तो अगर हम लोग एप्लीकेशन की बात करें तो बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है इसका। ओके, अलग-अलग प्रकार के एप्लीकेशन है, अलग-अलग जगह तुमको देखने मिलेंगे, बहुत ज्यादा इसका एप्लीकेशन है, बहुत जगह ये यूज होता है। ओके, अब अगर बात करें ये बनता कैसे है, देखो यहां पे ध्यान दो, इसके पास दो सरफेस है। Since it has two surface, okay, ध्यान दो, अगर इसके पास दो सरफेस है तो इसको बनाने के लिए, इसको बनाने के लिए दो स्फेरिकल, ओके, रिफ्रैक्टिंग मीडियम चाहिए, दो स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग मीडियम चाहिए। एक रिफ्रैक्टिंग से कभी ये चीज बनेगी नहीं, दो चाहिए। यहां पे मान लो कि मान लो एक मेरे पास सर्कल है, स्पीयर है एक तरह का, और दूसरा स्पीयर है। पहले वाले का स्पीयर मान लो रेडियस है आर वन, ओके, यहां पे दिख सकता है तुम लोग को आर वन रेडियस है, है ना, और मान लो दूसरे का रेडियस है are to. Okay, अब ये दोनों देखो ओवरलैपिंग हो रहे हैं, सिंस दोनों ओवरलैपिंग हो रहे हैं तो इसका एक कटआउट इसका एक कटआउट, ओके, मतलब ये वाला जो सरफेस है, ये वाला सरफेस मेरा R2 हो गया, ये वाला जो सरफेस है वो मेरा R1 हो गया। तो ये जो पार्ट है दिस इज नथिंग बट, देखो ना यही तो मेरा कॉन्वेक्स लेंस है, ध्यान से देखो, यही तो कॉन्वेक्स लेंस है, हाँ ना। मतलब यहाँ पे जब दो सरफेस को ओवरलैप कर दूँगा, दो स्फेरिकल सरफेस को ओवरलैप कर दूँगा, तो उसका जो इंटरसेक्टिंग वाला पार्ट होगा, दैट इंटरसेक्टिंग वाला part is nothing but a convex lens. वही क्या मिलेगा, कॉन्वेक्स लेंस मिलेगा, हाँ या ना। अब मान लो ये दोनों स्पीयर को थोड़ा दूर दूर कर देता हूँ। अब यहाँ पे एक कर्वेचर आ गया और यहाँ पे एक कर्वेचर आ गया, है ना। अब इसके अंदर एक मीडियम अगर फील करूँगा, इसके अंदर एक मीडियम रखूँगा, मान लो इसके अंदर मैंने ग्लास भर दिया या इसके अंदर मैंने ऑयल भर दिया, तो ये जो पार्ट है this is nothing but your concave lens, यही तो तुम्हारा कॉन्केव लेंस है, हाँ या ना। मतलब यहाँ पे अगर क्वेश्चन आता है कि भाई एक लेंस को बनाने के लिए वो कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स हो या फिर कॉन्केव हो, दोनों में से कुछ भी बनाने के लिए अगर हमको एक स्फेरिकल सरफेस चाहिए तो कितना टोटल स्फेरिकल सरफेस चाहिए, तो हमको दो स्फेरिकल सरफेस चाहिए। अगर मेरे को कॉन्वेक्स लेंस बनाना है या फिर मेरे को अगर कॉन्केव लेंस बनाना है तो मेरे को दो स्फेरिकल सरफेस चाहिए, कंपलसरी दो सरफेस चाहिए तभी जाके ये बनेगा, क्योंकि यहाँ पे दो सरफेस का रोल है। ध्यान से देखो तुम लोग, तुम लोग ही समझने की कोशिश करो। एक सरफेस मान लो ये सरफेस वन हो गया और ये दूसरा सरफेस ये हो गया सरफेस टू, तो दो सरफेस चाहिए तो उसके लिए भाई मेरे को दो मटेरियल चाहिए रहेगा, मतलब दो स्फेरिकल, अ, मीडियम चाहिए रहेगा। ये सुनो, एक मीडियम से तो बनेगा नहीं, और अगर मान लो कि मीडियम सेम है दोनों का, ओके, तो स्फेरिकल सरफेस तो दो चाहिए ना। तो यहाँ पे देखो एक स्फेरिकल सरफेस हो गया और दो स्फेरिकल सरफेस हो गया, मतलब अगर मेरे पास दो स्फेरिकल सरफेस है तो मैं कॉन्वेक्स लेंस या फिर कॉन्केव लेंस बना सकता हूँ, एक से नहीं बना सकता। ये चीज दिमाग में बैठा लेना। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? ओके, अब इसके जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं, जैसे यहाँ पे ये जो कुछ लिखा हुआ है, देखो जरा, ये लिखा हुआ है सी टू, ये, ये आर, ये, ये सब चीजें क्या होती हैं, ओके, उसके जो बेसिक फंडामेंटल्स है वो हमको देखना है। तो एक एक करके हम लोग सारे बेसिक फंडामेंटल्स देखेंगे। Okay, so let us start with the first fundamental that is called as centre of curvature. देखो कर्व है, जैसे मान लो तुम सर्कल पढ़ते हो, सर्कल में इसको तुम कुछ बोलते हो ना, this part is called as centre, है ना, this part is called as centre, इसको तुम लोग सेंटर बोलते हो। ओके, ये सेंटर क्या है, ये सर्कल का सेंटर है, है ना। खाली ऐसा सेंटर लिखते हो क्या? नहीं, सेंटर ऑफ सर्कल लिखते हो। अब जैसे मान लो कि ये अगर स्क्वायर हो गया, और रेक्टेंगल हो गया, तो ये क्या है, किसका सेंटर है? उस रेक्टेंगल का सेंटर है ना। तो तुम लोग खाली सेंटर लिखते हो क्या? ना ना, सेंटर ऑफ रेक्टेंगल लिखते हो। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है? Centre of curvature is nothing but the curve provided और the curve made by the substance और बाय the material और बाय the medium. Okay, ये जो, ये जो कर्व बना हुआ है, ये जो कर्व बना हुआ है, ये कर्व का कोई तो सेंटर होगा। तो this centre is known as centre of curvature. Okay, इस जहाँ पे अगर मैं देखने जाऊँ तो यहाँ से इस कर्व का जो डिस्टेंस होगा वो सारा का सारा सेम होगा। मान लो कि अगर ये रेडियस are है, ये रेडियस are है, ये रेडियस are है, तो this part is called as centre of curvature. बात समझ आ रहा है? This part is called as centre of curvature. Okay, मतलब ये पूरे पार्ट का, ये पूरे पार्ट का, ये पूरे सरफेस का एक सेंटर है। ओके, पूरे सरफेस का एक सेंटर है, एंड जहाँ से वो सरफेस का जो डिस्टेंस है that is equidistance, and that centre, that point is called as centre of curvature. बात समझ आ रही है एवरीवन कि यस और नो? हाँ या ना? ओके, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे that is called radius of curvature. Radius of curvature भी यहाँ पे बता देता हूँ सेम, देखो जरा ध्यान से भाई, ये जो सेंटर है और ये जो कर्वेचर है तुम्हारा, curvature is nothing but a part of that sphere. Okay, वो जो स्पीयर है उसका एक छोटा सा part that is called curvature. वो कर्व जो है ना that is called curvature. तो यहाँ से इस सेंटर से ये कर्वेचर तक का जो डिस्टेंस है ना that is called radius of curvature. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। ओके, यहाँ पे एक नोट दे देता हूँ, अगर कोई पूछे what is the radius of curvature for the, uh, plane lens. Okay, मान लो प्लेन लेंस, प्लेन लेंस बोले तो ऐसा सीधा लेंस। अब इसका सेंटर कहाँ पे होगा? तो हम लोग बोलेंगे सर ये सेंटर, इसका सेंटर तो एग्जिस्ट नहीं करता ना भाई, इसका सेंटर कैसे होगा? कोई सीधी चीज का सेंटर कैसे हो सकता है? होगा, कहाँ पे होगा? इंफिनिटी पे होगा। तो अगर मुझे कोई पूछे कि भाई ये जो सीधा चीज है इसका सेंटर कहाँ पे है, तो इसका सेंटर इंफिनिटी पे है। कहाँ पे है? इंफिनिटी पे। मतलब कहीं इंफिनिटी से इसको ड्रॉ किया है। ओके, जैसे अब मान लो कि अर्थ, अर्थ कैसा है? गोला है, बट हमको दिखता है क्या वो गोला है? नहीं, सीधा दिखता है। यस और नो? क्यों? क्योंकि उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बहुत बड़ा है। तो वैसे ही इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बहुत बड़ा होगा, कहीं दूर से इसका कर्व खींचा गया रहेगा, कहीं दूर से इसको कर्व बनाया गया रहेगा। ओके, तो इसका जो सेंटर होगा वो कहाँ पे होगा? कहीं तो इंफिनिटी पे होगा, ये बात समझ लेना। अगर कोई बोले कि सर स्ट्रेट लाइन का कर्वेचर, स्ट्रेट लाइन जो होता है उसका सेंटर नहीं होता, ना ना ना, होता है। ओके, स्ट्रेट लाइन का भी सेंटर होता है। ओके, बट कहाँ होता है? इंफिनिटी पे होता है। ओके, कहाँ होता है? इंफिनिटी पे होता है। उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना होगा? इंफिनिटी होगा। ओके, बात समझ में आ रहा है? क्लियर, यस और नो? तो what is radius of curvature? The distance between the centre of curvature and the spherical, this sphere जो है वो स्फीयर जो स्फेरिकल लेंस है उनके बीच का जो डिस्टेंस है that is radius of curvature. हाँ या ना? चलो बहुत बढ़िया।
नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट क्या है देखो जरा, नेक्स्ट है principal axis. What is principal axis? Okay, अब ध्यान से देखो, ये ये जो पार्ट दिख रहा है ना, ये ब्लू कलर का, it is called as principal axis, it is called as principal axis. ये प्रिंसिपल एक्सिस हमेशा पास होता है इसके, ये जो ये जो दिख रहा है, it is called as optical centre, इसको बोला जाता है ऑप्टिकल सेंटर। ओके, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वाला जो हमारा टॉपिक है वो ऑप्टिकल सेंटर है। तो जब कभी भी एक लाइन पास होगी कहां से, ऑप्टिकल सेंटर से, and that line is called as principal focus. वो क्या करता है, प्रिंसिपल एक्सिस, वो क्या करता है, वो तुम्हारे लेंस को दो पार्ट में डिवाइड करता है, एक तुम्हारा ऊपर वाला पार्ट बन जाता है, एक तुम्हारा नीचे वाला पार्ट बन जाता है। मतलब तुम्हारे लेंस को कोई लाइन दो पार्ट में डिवाइड कर रही है, लेंस को कोई लाइन दो पार्ट में डिवाइड कर रही है, and that line is called as, that is called principal axis. उस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, उस लाइन को हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। और वो जो प्रिंसिपल एक्सिस पास होता है जिस पॉइंट से, that is called as optical centre. मतलब यहां से जो रे पास होगी ना, यहां से जो रे पास होगी वो रिफ्रैक्ट नहीं होगी, याद रखना। ओके, अब रिफ्रैक्शन क्या होता है, इसके पहले वाले टॉपिक में जाके पढ़ लो। इसके पहले वाले टॉपिक हम लोग ने रिफ्रैक्शन के ऊपर बहुत ज्यादा डिस्कशन किया है। तो अगर अभी रिफ्रैक्शन पहली बार सुन रहे हो तो वीडियो पॉज करो, इसके पहले वाला टॉपिक पढ़ो, फिर यहां पे जंप करो। ओके, चलो, तो अगर यहां पे हम लोग देखने जाए, भाई यहां से रे आ रहा है, ओके, अब देखो जरा यहां से, यहां से रे आ रहा है, सारे रेज देखो रिफ्रैक्ट हो रहे हैं, बेंड हो रहे हैं, बट यहां से जो रे पास होगा ना, जो ऑप्टिकल सेंटर से रे पास होगा ना, that ray will never bend, will never refract. वो ना ही बेंड होगा ना ही रिफ्रैक्ट होगा, ये बात दिमाग में बैठा लो। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? चलो बहुत बढ़िया। What is optical center? It is a center or it is a point where from which the principal axis passes or a ray passes without bending, without refracting. Okay, मतलब बिना कोई रिफ्रैक्शन के, बिना कोई बेंडिंग से अगर कोई रे पास हो रही है किसी पॉइंट से, so that point is called as optical centre. उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Optical centre. क्लियर, बात सुना आ गई। Next is principal focus. Next is principal focus. क्या होता है प्रिंसिपल फोकस? देखो प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, मान लो जब बहुत सारे रे पार्लर, बहुत सारे पार्लर ले ट्रैवल होते हैं, तो ये बहुत सारे पार्लर रे हैं, यहां पे क्या होगा, लेंस रखा है, कौन सा लेंस रखा है फटाक से कमेंट करके बताओ, वीडियो पॉज करो, फटाक से बताओ ये कौन सा रे है, ये कौन सा लेंस है, फटाक से वीडियो पॉज करो बताओ, उसके बाद मैं लिखूंगा। एवरीवन यस और नो हो गया? चलो, this is nothing but a convex lens, very good, almost सब लोग ने सही जवाब दिया। This is nothing but a convex lens and this is nothing but a concave lens. Okay, अब यहां पे देखो तुमको रीजन मिलेगा क्या होता है, व्हाट इज प्रिंसिपल फोकस। तो यहां से सारे पार्लर रेज आ रहे थे, ये क्या है, ये सारे पार्लर रेज है, पार्लर।
और ये सारे पैरेलल रेस कहां से आ रहे हैं? इंफिनिटी से आ रहे हैं। कहां से आ रहे हैं? इंफिनिटी से आ रहे हैं। अब ये सारे पैरेलल रेस यहां पे आएंगे और यहां पे क्या होंगे? कन्वर्ज होंगे। क्या होंगे? कन्वर्ज होंगे और सारे के सारे एक सिंगल पॉइंट पे पास होंगे। सारे के सारे क्या होंगे? एक सिंगल पॉइंट से पास होंगे। And that single point is called as principal focus. Okay, वो जो सिंगल पॉइंट है that single point is called as principal focus. Clear बात समझ आ गई? यहां पे क्या होते हैं, देखो यहां पे सारे के सारे रे जाते हैं और कन्वर्ज होते हैं। ओके, कन्वर्ज मतलब देखो कंबाइन हो रहे हैं। ओके, तो इसीलिए इसको कन्वर्जिंग लेंस भी बोला जाता है, याद रखना, कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग, इसको इसलिए कन्वर्जिंग लेंस भी बोला जाता है। अब अगर यही हम लोग देखें किसमें, कॉन्केव के सिचुएशन में, तो कॉन्केव के सिचुएशन में क्या हो रहा है, देखो जरा, रेज आ रही हैं ऐसे, है ना। अब ये रे आया, अब क्या हो गया, डाइवर्ज हो गया। क्या हो गया, डाइवर्ज हो गया। मतलब यहां पे जो बेंडिंग हुआ वो डाइवर्जन दूर हुआ, प्रिंसिपल एक्सिस से दूर। <coughs> यहां पे रेज आई, सारी रेज आके क्या हुई, प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ कन्वर्ज हुई। अब कन्वर्ज हुई और सिंगल पॉइंट से पास हो रही है, तो ये जो सिंगल पॉइंट है that single point is called as the principal focus. उस सिंगल पॉइंट को क्या बोलते हैं, उस सिंगल पॉइंट को हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल फोकस। और ये लेंस को क्या बोलते हैं, ये लेंस को बोलते हैं converging lens as well as convex तो बोलते ही हैं, बट ये सारे रे को क्या करती है, सारे रे को कन्वर्ज कर देती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पास लाती है, इसलिए कन्वर्जिंग लेंस। अब यहां पे देखो, यहां पे रे आ रही है, बराबर, अब ये रे आ रही है, अब रे कहां हो गई, डाइवर्ज हो गई, ऐसे गई, ऐसे होके डाइवर्ज हो गई। अब डाइवर्ज हो गई तो प्रिंसिपल एक्सिस से दूर हो गई, सिंस प्रिंसिपल एक्सिस से दूर हो गई तो उसको बोलते हैं डाइवर्जिंग लेंस। क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग लेंस। तो क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग लेंस। कॉन्वेक्स लेंस को क्या बोलेंगे, कन्वर्जिंग लेंस। कॉन्केव लेंस को क्या बोलेंगे, डाइवर्जिंग लेंस। क्यों? क्योंकि वो रे को क्या कर रही है, डाइवर्ज कर रही है, दूर भेज रही है प्रिंसिपल एक्सिस से, इसलिए इसका फोकस देखो, इसका फोकस इस तरफ कभी भी नहीं मिलेगा। देखो इस तरफ तुम लोग अगर इंटरसेक्ट करना चाहोगे तो तुमको फोकस नहीं मिलेगा, इसका फोकस इस तरफ मिलेगा। Okay, which is nothing but a virtual focus. Okay, वो क्या होता है, वर्चुअल फोकस होता है। क्या होता है वर्चुअल फोकस, क्या होता है रियल फोकस, इस पे फिलहाल टेंशन मत लो, इसके लिए अलग से पूरा सेपरेट वीडियो आएगा, वहां पे हम लोग डिस्कशन करेंगे कि क्या होता है रियल फोकस, क्या होता है virtual focus, what is real image, what is virtual image, what is, uh, सारी चीजें वहां पे बात करेंगे। ओके, अभी अभी फिलहाल के लिए उतना ध्यान मत दो। ओके, बट ये चीज का ध्यान दे दो कि भाई अगर हम लोग देखने जाए तो यहां पे देखो, यहां से रे आ रही है और जो फोकस फॉर्म हो रहा है वो लेंस के दूसरी तरफ हो रहा है। ओके, यहां से रे आ रही है और जो फोकस फॉर्म हो रहा है वो लेंस की दूसरी तरफ हो रहा है। किस सिचुएशन में, कॉन्वेक्स के सिचुएशन में। बट कॉन्केव के सिचुएशन में देखो यहां से रे आ रही है और फोकस वहीं पे हो रहा है। ओके, याद रखना, मतलब जिस तरफ से रे आ रही है उसी साइड पे क्या हो रहा है, उसी साइड पे फोकस भी हो रहा है। अब सिंस उसी साइड पे फोकस हो रहा है तो ऑब्वियसली ये वर्चुअल फोकस बनेगा। क्या होता है वर्चुअल फोकस, बाद में देखने वाले हैं, टेंशन मत लो। ओके, क्लियर बात समझ आई? क्योंकि इस तरफ इंटरसेक्ट नहीं होगा ना। देखो अगर इस तरफ मैं इसको एक्सटेंड भी करूं तो कहीं पे ये इंटरसेक्ट नहीं होगा, तो इसलिए मैं अपोजिट साइड इसको इंटरसेक्ट करने की कोशिश करता हूं। जैसे मैं अपोजिट साइड इंटरसेक्ट करने की कोशिश करता हूं, यहां पे ये इंटरसेक्ट हो जाता है। और इस पॉइंट को क्या बोलते हैं, इसी पॉइंट को हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल फोकस। इसी पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल फोकस। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, ये सारा चीज समझ में आया? ओके, डेफिनेशन सबका पता होना चाहिए, याद रखना। Okay, what is centre of curvature, what is radius of curvature, principal axis, optical centre, principal focus, सारा का सारा डेफिनेशन तुम्हारे टेक्स्ट बुक में है। फटाक से क्या करना है, नोट्स बनाना है, खुद का नोट्स रेडी करो। मैं हर बार बोलता हूं खुद का नोट्स एक बार तुम लोग एक बार पहली बार लिखोगे ना, उसमें ही थोड़ा सा क्लिक हो जाएगा, उसमें ही थोड़ा सा बुद्धि खुल जाता है। पहली बार लिखने में ही आधी चीजें वहीं पे खत्म हो जाती जब हम खुद से मेहनत करना चालू करते हैं। सो that is important, खुद का नोट्स बनाओ, याद रखो, ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये दिमाग में बैठा लो। क्लियर, बात समझ में आई? समझ में आया पांचों पॉइंट जो हम लोगों ने डिस्कस किया? ओके, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट अगर हम लोग देखें तो कुछ फंडामेंटल्स है रे के। भाई रे का कुछ बिहेवियर है, कैसे पास होती है रे, ओके, कहां से पास होती है रे, जब यहां से पास होगी तो क्या होगा, जब वहां से पास होगी तो क्या होगा। तो उसके हिसाब से हमारे पास तीन कंडीशन है। ओके, कंडीशन इसको मान लेते हैं कि this is nothing but a case one, this is nothing but a case two and this is nothing but a case three. Okay, अब तीनों सिचुएशन हम लोग डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लो, तीनों सिचुएशन और इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, याद रखना। ओके, सो एक मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो तीनों हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो क्या बनेगा, तो ध्यान से देखो, पहला केस के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला केस देखो क्या हो रहा है। तो अगर यहां पे हम लोग देखेंगे तो तुम्हारा जब इंसिडेंट रे है, ओके, और तीनों सिचुएशन में हम लोग ने कॉन्वेक्स लेंस कंसीडर किया, ओके, सो यहां पे देखो, यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहां पे रे देखो, ये जो रे है ये इंसिडेंट रे है। इंसिडेंट रे देखो, देखो पैरेलल है, ध्यान से देखो, दिख रहा है कि नहीं सबको एवरीवन? देखो पैरेलल दिख रहा होगा। अब इंसिडेंट रे पैरेलल है और यहां से क्या होगी, रिफ्रैक्ट होगी। अब रिफ्रैक्ट होगी तो जो रिफ्रैक्टेड रे होगा ना, that always passes from focus, that always passes from focus, always remember. मतलब मान लो कि अगर यहां से मैं कोई पैरेलल रे बनाता हूं ऐसा, अगर मान लो यहां पे मैं कोई पैरेलल रे बनाता हूं ऐसा, तो यहां से वो रे पास होगी कहां से, मेरे फोकस से। ऑलवेज रिमेंबर, कहां से पास होगी, फोकस से पास होगी। अगर यहां से कोई पैरेलल रे बनाता हूं तो वो भी रिफ्रैक्ट होने के बाद कहां से पास होगी, फोकस से पास होगी। तो ऑलवेज रिमेंबर, तो यहां पे लिखा है when the incident ray is parallel to the principal axis, ध्यान देना, when the incident ray is parallel to the principal axis, the refracted ray passes through the principal focus. जो मेरा रिफ्रैक्टेड रे है वो कहां से पास होगा, वो फोकस से पास होगा। क्लियर, बात समझ में आई? समझ में आया पहला वाला कंडीशन क्या बोल रहा है, केस वन समझ में आया, यस और नो? बहुत बढ़िया। चलो केस टू के बारे में डिस्कस करेंगे। अब केस टू क्या है, केस टू इसका कन्वर्स है, इसका उल्टा। तुम लोग मैथ्स में पढ़ते हो ना, जैसे बीपीटी थ्योरम पढ़ते हो, उसके बाद कन्वर्स ऑफ बीपीटी पढ़ते हो, वही उल्टा है, इसी चीज का उल्टा है। मान लो कि जो तुम्हारा इंसिडेंट रे है वो फोकस से पास हो रहा है। क्या हो रहा है? फोकस से पास हो रहा है। यहाँ पे देखो, अगर मेरा इंसिडेंट रे फोकस से पास हो रहा है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन, आफ्टर रिफ्रैक्शन मेरा रे क्या हो जाएगा? पार्लर हो जाएगा। देखो इसका उल्टा, भाई रे पार्लर था तो कहां से पास हो रहा था? फोकस से पास हो रहा था। अब रे कहां से पास हो रहा है? फोकस से पास हो रहा है, तो रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाएगा? पार्लर हो जाएगा। रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाएगा? पार्लर हो जाएगा। वही कहानी यहाँ पे, मान लो कि अगर यहां से कोई रे आ रहा है और वो कहां से पास हुआ? फोकस से पास हुआ। अब यहां पे रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्रैक्शन के बाद वो कैसे ट्रैवलिंग करना चालू करेगा? वो पार्लर ट्रैवलिंग करना चालू करेगा। मतलब यहां से आएगा फोकस से, फोकस से पास हो गए parallel to the principal axis. क्या कर लेगा? Parallel to the principal axis. तो यहां पे क्या मिलेगा देखो जरा, when the incident ray passes through the principal focus the refracted ray is parallel to the principal axis. Yes और नो? भाई जो रिफ्रैक्टेड रे है वो पैरेलल हो जाएगा प्रिंसिपल एक्सिस को। बात समझ में आया नहीं समझ में आया? केस टू समझ में आया? केस थ्री का डिस्कशन करते हैं, सबसे बेहतरीन केस है, ध्यान से देखो जरा। अब यहां पे अनोखी बात है भाई, ये स्टार्टिंग में ही मैंने तुमको बता दिया था, मैंने तुमको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि when the ray is passing through the optical centre, अगर ऑप्टिकल सेंटर से रे पास हो रहा है तो वो ना ही बेंड होगा ना ही रिफ्रैक्शन का फिनोमिना होगा, याद रखना। ओके, यहां पे देखो भाई इंसिडेंट रे ऐसा आया, डायरेक्टली पास हो गया विदाउट एनी रिफ्रैक्शन, यहां पे कोई भी रिफ्रैक्शन का फिनोमिना नहीं हुआ, कुछ बेंडिंग नहीं हुआ, नथिंग। मान लो कि अगर यहां से कोई रे पास होगा, मान लो कि ऐसा रे पास हो रहा है without any bend, without any bend वो फटाक से ट्रैवल हो जाएगा, याद रखना, विदाउट एनी बेंड वो फटाक से ट्रैवल हो जाएगा ऑप्टिकल सेंटर से। अगर वो ऑप्टिकल सेंटर से, अब डजंट मैटर कि वो प्रिंसिपल एक्सिस पे, अगर प्रिंसिपल एक्सिस पे भी ऐसा ट्रैवल हो रहा है ना स्ट्रेट, तो विदाउट एनी बेंड वो सीधा पास हो जाएगा, विदाउट एनी बेंड वो सीधा पास हो जाएगा। अगर ऑप्टिकल, ऑप्टिकल सेंटर से अगर तुम्हारा रे ट्रैवल कर रहा है तो विदाउट एनी बेंडिंग याद रखना वो रे क्या हो जाएगा, ट्रैवल हो जाएगा। मतलब वहां पे कोई भी रिफ्रैक्शन का, कोई भी रिफ्लेक्शन का फिनोमिना देखने नहीं मिलेगा। यस और नो, बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का क्लियर? दिमाग में समझ में आ रहा है कि नहीं, घुस रहा है कि नहीं चीजें? यस और नो? बहुत बढ़िया। देखो यहां पे क्या लिखा है, when the incident ray passes through the optical center of the lens it passes without changing its direction. Okay, मतलब वहां पे कोई भी डायरेक्शन नहीं चेंज होता, वहां पे उसका कोई भी बेंडिंग नहीं होता, वहां पे कोई भी रिफ्रैक्शन का फिनोमिना नहीं होता। क्लियर? बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई एवरीवन? पक्का? यस और नो? बहुत बढ़िया। तीनों कंडीशन समझ में आ गया, तीनों केसेस समझ में आ गए, case one, case two, case three, clear everyone? Okay, बहुत बढ़िया। ओके, तो आज हम लोग यही तक टॉपिक देखेंगे। जो नेक्स्ट वीडियो होगा ना, वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे इमेज फॉर्मेशन की, और ये प्रिंसिपल बहुत काम आने वाला है वहां पे। देखो ये जो चीज है ना, ये चीजें नहीं भूलना है, ये चीजें और ये जो बेसिक फंडामेंटल्स है ना, ये बेसिक फंडामेंटल्स तुमको पता होने चाहिए। अगर ये बेसिक फंडामेंटल्स तुमको पता हो जाएंगे, तुमको ये पता होना चाहिए कन्वर्जिंग लेंस क्या होता है, डाइवर्जिंग लेंस क्या होता है। अगर ये बेसिक फंडामेंटल्स तुमको पता है तो तुमको इमेज फॉर्मेशन में थोड़ा भी तकलीफ नहीं आएगा, याद रखना। इमेज फॉर्मेशन हम लोग ऐसे चुटकी बजाते ही समझ जाएंगे। क्लियर? यस और नो, बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? ओके चलो। सो, अगर आज का वीडियो पसंद आया है, अगर कुछ भी है कि तुमको कुछ भी ऐसा है कि चीजें डाउट है, कंफ्यूजन है, कमेंट सेक्शन है तुम्हारे लिए। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और जितना ज्यादा शेयर कर सको इस वीडियो को शेयर जरूर करना। ओके, अगर कुछ और डाउट है, कुछ एक्स्ट्रा डाउट है तो तुम लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर बात समझ आया? चलो सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.